गूट मॉर्निंग डियर स्टूडेंज जीवीडियल सिनिर सेकंडर स्कूल मिश्रोली की ओनलाइन क्लासेस में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है सोडिया स्टुडेंस आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इंग्लिश मीनियम की क्लास फॉर्थ की बुक नोलेज वर्ड का चेप्टर नमबर फॉर इससे पहले बादी वीडियो में हम चेप्टर नमबर थी को अच्छे से पढ़ चुके थे आज की इस वीडियो में हम वेल्यूबल प्लांट्स के बाद फूड फ्रॉम प्लांट्स हमें अब क्या पढ़ना है पोधो से खाना क्या है कि पोधो से कौन सा खाना प्राप्त होता है अब किस खाने को किस नाम से बुलाते हैं वह हम इस वीडियो में पढ़ेंगी तो आप सब जानते हैं कि पोधों से हमें कई सारी चीज और भी चीज प्राप्त होती है वेल्यूबल पोधे में और भी कई सारी चीज आती है जो हमने उसमें पढ़ा था उसके बात की और चीजे जो जो हमें पोदों से ही प्राप्त होती हैं उन्हें हम क्या क्याते हैं जैसे सबजियां फ़ल तेल और डालें ये सारी चीजें भी हमें कहां से प्राप्त होती हैं पेड पोदों से ही प्राप्त होती हैं तो आज की इस व हैं तो आएए अब हम शुरू करते हैं इसे पहले आप वेल्यूबल प्लांट्स के बारे में हमने इससे पहले वाली वीडियो में पढ़ा था अब ये भी हमारे वेल्यूबल प्लांट्स में सही कुछ एक है तो आएए फूट फ्रॉम प्लांट्स नेम दगरूफ उफ नाम लिखना है कि यह किस फूड आइटम से ब्लॉंग करते हैं जैसे सबजियां तेल फूट डाले इन में से किस आइटम से ब्लॉंग करती हैं उनका नाम हमें यहां पर लिखना है तो हिंट की तरह ही रूप में यह कुशिन सारे हमें जैसे कि हम पिछले चेप्टेस के करत बनाना ओरेंज अभी यह सब क्या है यह हमारे मेंगो एपल्स ग्रेफ्स बनाना ओरेंज यह सब क्या है यह सब फल है क्या है फ्रूट है तो आप सभी इस क्या क्या फ्रूट लिख लीजिएगा कि क्या है यह सब फ्रूट तो लिख लीजिए आप सब फ्रूट्स मेंगो, एपल, ग्रेफ्स, बनाना, ओरेंस ये सबी हैं हमारे फ्रूट्स हैं हम इनको फ्रूट्स के रुप में खाते हैं अब दूसरा देखिए काइडमोन, क्लॉव, फेन्यू ग्रीक, सेफ्रोन, चीली ये सबी क्या है हमारा काइडमोन, क्लॉव, फेन्यू ग्रीक, सेफ्रोन, चीली ये सब क्या चीज़े हैं हमारे लिए हम क्या बोलते हैं हम सब उनको बेवरेज बोलते हैं तो बेवरेज की स्पिलिंग आपको आसानी से हेल्प बॉक्स में सी नंबर पर दिखाई देरी होगी तो ये हमारा जो है कार्ब, मॉन, क्लॉव, फेन्यू ग्रीक, सेफ्रोन, चीली ये सब हमारे इस्पिसिस हैं क्या है हमारी इस्पिसिस? तो इसमें आप इस्पिसिस लिख लीजिएगा ये बी नंबर पर आपको दिखाई देरा होगा इस्पिसिस तो इसे आप अच्छे से यहां पर लिख लीजिएगा अब आज ये क्यूशन नमबर त्री पर क्यूशन नमबर वन वर टू हम सौल कर चुके हैं क्यूशन नमबर त्री देखिए वीट, राइस, मैज, बैरली, जुआब अब ये सब क्या है हमारे लिए तो आप सभी जानते हैं ये सब चीज हमारे लिए क्या है केरियल्स तो आप इसके उत्तर में लिख लिए जिएगा ये सभी क्या है हमारे केरियल्स है अब आज ये क्यूशन नमबर फॉर जो है वो है मस्ट्रेट, ग्राउंड नट, सन फ्लोवर, सोया बीन अब यह सब क्या है हमारे ओईल इन सब से क्या निकलता है ओईल मस्ट्रेट से भी ग्राउंड नट से भी सन फ्लोवर से भी और सोया बीन से भी हम ओईल प्राप्त करते हैं तो इसमें हम ओई लिख लीजिएगा question no 4 में oil अब question no 5 फै देखिए टी, coffee, cocoa टी, coffee, cocoa, हम इनको क्या कहते हैं तो इनको हम beverage कहते हैं, तो आप इसमें beverage लिख लीजिएगा जिसकी spelling आपको help box में आसानी से देखने को मिल जाएगी तो आप इसमें देख करके बेवरेज उत्तर में लिख लीजिएगा कि tea coffee और कोकॉस क्या होते हैं हमारे लिए हम इनको किस नाम से जानते हैं बेवरेज के नाम से जानते हैं अब आजाते हैं हम question number six देख लीजिए आप सब question number six जो है वो है उरत मूंग अरहर राजमा मसूर अब यह सब क्या है उरत मूंग अजहर अरहर राजमा मसूर यह सब चीज़े क्या है यह सब डाले हैं क्या है दाल तो उनको दाल को इसमें क्या करते हैं पल्सेस तो आप इनको उत्तर में लिख लिजएगा पल्सेस question number six के उत्तर में लिख लिजएगा पल्सेस जो आपको help box में पहले नंबर पर आसानी से spelling देखने को मिल जाएगी तो उसमें देख करके आप गांसा लिख लिजएगा पल्सेस उसके सामने अब आता है हमारा question number seven जो की है potato carrot lettuce tomato onion अब यह सब चीज़े क्या है यह हमारे वेजिटेबल्स हैं तो इसमें आप वेजिटेबल्स लिख लिजिएगा तो इसके उत्तर में आप वेजिटेबल्स लिख लिजिएगा पोटेटो गेरज lettuce, tomato, onions यह सब चीजे हमारे किसमे हैं यह सब हमारे vegetables में आते हैं तो इसके उत्तर में आप vegetables लिख लीजिए आज की इस वीडियो में इतना ही अब इसके next वीडियो में हम इसके आगे के part बीभाग को पढ़ेंगे और आप उसे बीभाग को अच्छे से पढ़कने की कुशिश कीजीगा और उनके उत्तर लिखने की कुशिश कीजीगा आज के लिए इतना ही धन्यवाद अब आप सभी इन सब को अपने अपनी फेर कोपी में कर लीजिए और उन्हें देख लीजीगा धन्यवाद